हेलो स्टूडेंट्स, आज का क्वेश्चन power and exponent से है। Find the value of x. इस टाइप की आपको एक इक्वेशन आएगी बनी हुई और उसमें आपको जो पावर x होगा, x आपको देखना है, है कहाँ पे, x power में है और उसके हमें वैल्यू निकालनी है। क्वेश्चन देखते हैं। If 12 upon 13 की पावर 4 मल्टीप्लाई 13 अपॉन 12 की power minus eight is equal to 12 upon 13 की पावर टू एक्स। तो हमें सबसे पहले करना क्या होगा, सबके बेस सेम करने होंगे। इसमें बेस है 12 अपॉन 13, इसमें है 13 अपॉन 12, इसमें है 12 अपॉन 13। तो ये 12 13 है, ये 12 13 है, ये चेंज है। लेकिन इसकी पावर देखिए क्या है, इसकी पावर है नेगेटिव फॉर्म में। अगर हम इसको पॉजिटिव कर दें वो कैसे होगा, पावर पॉजिटिव कब होती है, जब बेस का रेसिप्रोकल होता है, बेस को रेसिप्रोकल किया जाता है। ये तो सेम रहेगा, 12 अपॉन 13 की पावर 4 मल्टीप्लाई, इसका हम रेसिप्रोकल कर रहे हैं 12 अपॉन 13, इसका रेसिप्रोकल करके क्या इफेक्ट पड़ा, ये पॉजिटिव हो गया, is equal to twelve upon thirteen की पावर टू एक्स। अब यहाँ देखेंगे बेस सेम है, साइन है मल्टीप्लाई का, when the base are same और वहां पे मल्टीप्लाई हो रही हो तो पावर आपस में ऐड हो जाते हैं। अगर ए की पावर थ्री है, मल्टीप्लाई है, ए की पावर फोर है, तो a की power three plus four is equal to a की पावर सेवन हो जाएगा। ये रूल है। तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन की पावर फोर है, मल्टीप्लाई ट्वेल्व अपॉन थर्टीन की पावर एट है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ट्वेल्व अपॉन थर्टीन की power four plus eight is equal to twelve upon thirteen की power two x. Twelve upon thirteen की पावर फोर प्लस एट है, तो ट्वेल्व अपॉन थर्टीन की पावर हो गई twelve is equal to twelve upon thirteen की पावर हो गई two x. Base are same, जब ऐसे बेस सेम हो we will cut the base. 12 is equal to 2x, 12 ये मल्टीप्लाई में है, ये डिवाइड में आ जाएगा, 2 6 12, x is equal to 6। x की वैल्यू हमारे पास आ गई 6। यही हमसे क्वेश्चन पूछा हुआ था। इसके यहाँ पे बस फोकस रखना है कि बेस सेम करना है दोनों तरफ और बेस को कैंसिल करके ऊपर वाला पावर लिखा is equal to two x, जो इस तरफ था वो करके अब ये लीनियर इक्वेशन बन गया, वहां से हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है एक्स की। इसका बी पार्ट देखेंगे, इफ टू की पावर फोर मल्टीप्लाई फोर की power three is equal to four की पावर एक्स। यहाँ पे भी हमें एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, लेकिन उससे पहले हमें बेस सेम करने होंगे। बेस सेम कैसे होंगे, ये तो टू है, ये फोर है, ये भी फोर है, ये टू है, तो इसको हम टू बना सकते हैं। कैसे देखेंगे, टू की पावर फोर है मल्टीप्लाई फोर के अगर मैं फैक्टर करूं टू इंटू टू होता है, फोर के अगर मैं फैक्टर करूं तो टू इंटू टू होता है, इसको मैं टू की पावर टू लिख सकती हूँ, बिल्कुल। तो टू को मैंने टू की पावर टू लिखा, we can write like this, two square bracket power में क्यूब is equal to, फोर को फिर हम ऐसे लिख सकते हैं टू की पावर टू बाहर। हमने फोर को टू बेस में चेंज करा है, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी। यहाँ पे अगर कोई और नंबर होता, सपोज करें सिक्सटीन होता, एट होता, कुछ भी नंबर होता, तो भी हम उसके प्राइम फैक्टर करके बेस हम टू ही बनाते, सारे बेस हमें टू ही बनाने हैं, ठीक है। अब देखेंगे नेक्स्ट स्टेप क्या है। टू की पावर फोर है, मल्टीप्लाई, जैसे ए की पावर टू और उसकी पावर फोर है, तो ए की पावर टू फोर जा एट हो जाएगी, ठीक है। ये रूल है, मैं साइड में रूल भी बता रही हूँ, ये रफ है। टू की पावर क्या हो गई, टू थ्री जा सिक्स इज इक्वल टू, अब यहाँ देखें टू इंटू एक्स, टू की पावर क्या हो गई, टू एक्स, बेस सेम है, मल्टीप्लाई है तो पावर ऐड हो जाएंगी। टू की power ten is equal to two की पावर टू एक्स, बेस से base cancel, ten is equal to two x, ten upon two is equal to x, two five जा ten, x is equal to five. यहाँ आया एक्स की वैल्यू। आई होप आपको ये दोनों क्वेश्चन क्लियर हुए होंगे और एग्जाम में बेटा ऐसे क्वेश्चन जरूर आते हैं। हम छोटे बच्चे नहीं रहे हैं कि बस इस फॉर्म में दे दिया क्वेश्चन या टू की पावर एट है इसको इवेल्युएट करो आंसर आ जाएगा, नहीं, वो एमसीक्यूज में पूछेंगे लेकिन मेन क्वेश्चन ऐसे आएंगे। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। Thanks for watching my video.